हेलो एबरीवान, वेलकम बैक तो माई चैनल, इस मैट्स टाइम टूड़े, तो टूड़े वी आर गोई टू स्टार्ट एक्सराइज एट बी, लास्ट वीडियो में हमने इसका इसका इंट्रोडेक्शन पार्ट फोर देखा था, तो आज हम कोश्चन नमबर वन से करना है, इंट्रोड़क्शन में मैंने आपको बताया है कि कॉमन फ्रेक्टर मेथड क्या है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं दिखा है, तो फर्स्ट आप उसे देखे, थाकि आप इजली जो है क्वेश्चन वह सॉल्व कर पाएं, तो क्वेशन नमबर वन का फर्स् फिक्स्टीन एंड थर्टी फाइव, तो हमें शिक्स्टीन और थर्टी फाइव का जो है कॉमन फेक्टर मेथड से एट्सी फाइड करना है, तो फेक्टर्स ओफ इसमाइड थर्टी फाइव आर इसमें आएगा ही आएगा, तो और आप देखेंगे कि ये टू के टेबल में आता है, तो येस, तो टू, एड्सार, शिक्स्टीन तो एक तो टू हो गया और एक हो गया हमाएग गया, हमारे पास एड़ और एक आज जाएगा 4, 4s are 16, तो 4 को हम 1 time लिखेंगे, now factor of 35, तो factor of 35 में भी हमारे पास, 1 और 35 तो आए गई, आएगा, इसको हम पहले as it is लिख लेंगे, अब 5, 7s are 35, तो यह क्या हो गए हमारे पास, factors of 35, अब इन दोनों में हमारे पास, next step में हम क्या लेखते है, common factor, तो इन दोनों में हमारे पास, common factor क्या है, 1, so the common, the common factor between 16 and 35 is 1, therefore the HCF of 16 and 35 is 1, now second part है हमारे पास, second part is 25 and 20, so again हम same step लिखेंगे, first हम लिखेंगे factors of 25 and 20 are, so factor of 25, तो अब 25 में 1 और 25 तो आएगा ही आएगा, बाकि हमारे पास, 5, 5s are 25, now factor of 20, factor of 20 में भी 1 और 20 तो आएगा ही आएगा, अब 2, 10s अ कितना होता है, 20, तो 2, 10s are 20, उसके बाद 4, 5s are 20, so 4, 5s are 20, now the common factors between 25 and 20 is, तो अब इसमें common factor क्या है हमारे पास, अब हमारे पास क्या है, 1 and 5, एक तो मारे पास ये 1 और एक है मारे पास ये 5, so the common factors between 25 and 20 are, 1 and 5, therefore, the HCF of 25 and 20 is, 20 is 5, तो हमारे पास हाइष्ट क्या है तो हमारे पास हाइष्ट क्या है, 5, 3rd part है हमारे पास, 3rd part में 27 and 75, तो 1st, factors of 27 and 75 are, so factor of 27, so 27, 1 and 27, 1 and 27, 1 or 27 questions as it is ही लिखेंगे, 3, 9s are 27, now factors of 75, तो यहां पे भी हम 1 और 75 को as it is लिखेंगे, तो next, अब यह 2 के टेबल में नहीं आते है, 3 के टेबल में आते है, तो 3 के टेबल में 25, 3's are 75, now 5 के टेबल से जाएगा, 5 and 15, 5's are 75, तो यह हमारे पास 75 के factors हो गए, now the common factors between 27 and 75, तो अब इसमें common factors हमारे पास क्या हो गए, 1 and 3, तो यह हमारे पास इसमें common factor हो गए, तो 1 and 3, therefore, the highest common factor of 27 and 75 is 3, फोर्थ पार्ट में है, 8, 12 and 18, so the factors of 8, 12 and 18 are, so first हम factor of 8, 8 के factor find करेंगे, तो 8 के factor आजाएंगे, 1, 2, 4, 8, इसी तरह factor of 12, 1, 2, 3, 4, 6 and 12, 1 के टेबल में भी आता है, 12 के टेबल में तो यह आएगा, उसके पाद 2, 6 are 12, 3, 4 are 12, इस तरह 18 के हमारे पाद क्या हो जाएंगे, 1, 2, 3, 6, 9 and 18, आप इसमें common factor क्या है, 1, 2, 1 and 2, so, the common factors between 8, 12 and 18 are 1 and 2, therefore, therefore, the HCF of 8, 12 and 18 is 2, 18 is 2, now, 5th part है मारे पास, 24, 36, 45 and 60, so, the factors of 24, 36, 45 and 60 are the first factor of 24, 24 में 1 and 24, HCF लिखेंगे, उसके बाद 2, 12 are 24, 3, 8 are 24, then 4, 6 are 24, तो यह मारे पास होगे, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24, आप नेक्स्ट हम निकालेंगे, फेक्टर ओफ 36, 1 और 36 को हैस्टेज लिखेंगे, 18, 2 is 36, then 3 के टेबल से जाएगा यह, 12, 3 is 36, उसके बाद 4 के टेबल से जाएगा यह, 4, 9's are 36 and then 6, 6 are 36, अब नेक्स्ट हमारे पास फेक्टर ओफ 45, तो 1 and 45 को आजटेज लिखेंगे हम, then 3, 3 को जब हम इसे के तो कितना जाएगा यह, 15, 3's are 45, 15, 3's are 45 and 5, 9's are 45, इसी तरह, फेक्टर्स ओफ 60 लिखेंगे अब, 60 के फेक्टर हमारे पास क्या हो जाएगे, 1, 3, 4, 5, 6, 10, 12, 15, 4's are 60 and 23's are 60, 32's are 60 and 61's are 60, अब हम इसमें कॉमन फेक्टर देखेंगे, तो कॉमन फेक्टर क्या आ रहा है हमारे पास, एक तो बान आ रहा है, और क्या आ रहा हमारे पास, 3, और बस, यह हमारे पास, तो ही कॉमन फेक्टर आ रहे हैं, then the common factors between 24, 36, 45 and 60 are 1 and 3. Therefore, the HCF of 24, 36, 45 and 60 is 3 तो हमारा highest common factor 1 और 3 में से 3 तो यहां पर हमारा exercise 8B का first question है उसके जो 5 parts है वो हमने solve कर ली नेक्स्ट वीडियो में हम इसका next question जो है वो solve करेंगे वीवर्स प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब माई चैनल और प्रेस ते बेल आइकन और फॉर्दर नोटिफिकेशन थैंक यू थैंक्स फॉर वाचिंग